उमेश शुकला जी को जानते हैं सबी, मैं समझते हूँ आपका 2017 में आना हुआ था, हमने जो शिवरात्री का मेला किया था वीर सावरकर में, उसमें आप पहली बार आए थे और मुझे आज भी वो मुलाकात याद है, आप बहुत वेल रेड हैं, और उस समय शायद वो फिल्म निकल गई थी, आपकी, oh my god, निकल चुकी थी, शायद रिलीज हो चुकी थी, और उस समय हमने सोचा परमात्मा का परिच्चे उनों को दे, और जैसे जो बाबा कहीं पर कहते हैं, बचे, आप नहीं समझ सकेंगे, कौन ग्यान में निकलेंगा, तो मुझे आज भी याद है, और मैं सचाई से उस चीज़ को बोलती हूं कि मैं मिली, मैंने बाहर आके का, बेन मुझे नहीं लगता है, कहां समझेगा, इतना पड़ा हुआ, इतना परमात्मा के बारे में अलग-अलग बाते हैं, पर भाई को कुछ तो बाबा, जब बुद्धी को प्रेरता है, फिर कोर इनों की क्रू वहाँ पर गई थी, और बाबा के पहाड़ी पर और शांति स्तमन्ने स्थानों पर उसकी शुटिंग थी, और दो दिन आप सुभाश भाई के अंग संग थे, ये भी आपका भागय था कि बाबा के घर में थे और उनके साथ थे, बाबा के बाई शेर करेंगे अम शांति मैंने सुभाश भाई को ऐसे ही बताया था, सुभाश भाई से मेरी मुलाकात कैसे हुई थी कि मैं जैसे ही वहाँ एस जीफ गेस था, तो वो उन्होंने मुझे वहाँ पर मिले और मुझे बताया कि आप बॉलिवुड में काम करते हैं, मैं रहां करता हूं, अभी एक फिल्म ही बला अच्छा है, हमने यहाँ पर देखी फिल्म, बहुत अच्छी फिल्म है, फिर मुझे नाश्टा कराने लेके गए, तब बताया कि यह जो भी डाइनिंग जो वहाँ का था, उनकी इंचार्ज वो थे, और इतना प्यार से मुझे उस वक्त उन्होंने नाश्टा करवा है, फिर बोला कि आपको पता है पांडव भवन कहां है, कैसा है, मैंने बोला कि सुना है पर गया नहीं हो और मुझे जाने की बहुत ही तिवर इच्छा है, तो उन्होंने का कल सुबे चार बजे आपको तयार है ना मैं आपको लेकर जाओंगा, तो मैं दूसरे दिन चार ब है, आज भी मैं उनके मैसेज कहें जार करूंगा, हमारे रोज ऐसा होता था कि एक बार हमारी बात होती ही थी, मतलब या वो मुझे मैसेज करेंगे, मैं उनको मैसेज का जवाब दूगा, अब दो दिन से ऐसा था कि हम लोग शूटिंग के लिए वाँ गए थे, हमने टोटल बारा दिन शूटिंग किया है, दो दिन रिशी केश में किया है, साट-आठ दिन हमने ःज एक जघह है, और वो भी जहां एक्टुली जो हमारे सुभाज भाही रहते थे, जो एक्टुली वो महारश्वें थे और वो साता रख के आसपास ही कहीं रहते थे और वहीं पर हमने और साथ दिन शूटिंग की तो तब भी मेरी उनसे बात होती थी मैं कहता था मैं भोर में हूँ बला अच्छा है वहाँ ये खाना खा लेना या ये कर लेना हमारे सेंटर से ये आ जाएगा आप ये कर लेना ये सब चीज हमारे रोज बात होती थी पिछले दो दिन से हमारी शूटिंग सी वहाँ पर माउंट अबू में उपर ज्ञान सरोवर में और पांडो भावन में हमारी शूटिंग सी ये एक्चुली Light and Sound शो होने जा रहा है लेजर का बहुत बड़ा शो होगा जो बाबा के ऊपर बन रहा है और PM पार्क वहाँ प्रकाश्मने दादी जी का वहाँ एक पार्क बन रहा है नहीं पर वहाँ पर भी बहुत बड़ा Light and Sound शो ये Summer से शूबरू हो जाएगा तो उसका shooting था तो वैसे ही हमारा जब भी मिलना होता है तो हम इतना प्यार से मिलते हैं मतलब मैं ऐसा लगता है कि मेरे बीछेडे हुए अब कोई भाई हो उतने हमारे रिष्टे अच्छे हो गए थे और मैंने कहा उन्होंने मुझे कहा कि अब कहां shooting करोगे मैंने मिला पहले एक बैल गाड़ी का एक किस्सा है जो बाबा जब कराच पाकिस्तान से जब यहां आये थे तो कैसी struggle करके बाबा यहां आये थे तो हमने boot का shooting, train का shooting वो सब चीजे कर ली थी जो steamer में वो आये थे वो सब shooting पहले हो गई थी एक बैल गाड़ी वाला जो था जब पहाड़ी पे चरते थे तो वो एक scene बागी था और एक scene बागी था शांतिस्तम का और एक scene बागी था जो बाबा meditation करवाते थे पहाड़ी पर तो तीन sequence बागी थे तो सुबश भई ने मुझे अपनी इच्छा व्यक्त की कि ऐसा हो सकता है कि मैं भी फिल्म में एक बार आ जाओं तो मेरी ऐसी सेवा हो जाएगी और मैंने बोला कि आप तो मेरे भाई है आप ऐसा क्यों कहते हो मैं अभी आपको कि आपको है और हम दोनों ने वहां meditation भी किया हुआ है चाय और ऐसा थरमोश में लेकर गए थे उनको पता कि मुझे चाय में चाय चाहिए होती है तो पता नहीं उनका ऐसा होता था कि पता कर लेते हैं क्या चाहिए तो चाय का थरमोश भी लेकर आया थे और मुझे पता नहीं था कि उनके जूले में चाई है मैं यहां उपर गया था जब पहली बार 2000 कोवीड के पहले ही गया था तब मेरे साथ हम लोग हम उपर थे और मैं बोला यहां तो एक चाई पिरी जिये तो मैं पिलाता हूं करके उन्होंने चाई निकाल को यह क्वे के सीन परसों के सीन की बात करता हूँ मैं कल उन्होंने अपना देह छोडा उसके पहले वाले दिन की की बात करता हूं कि वो बैल गाड़ी वाले सिक्मफ्वन्स में भी डहां देख रहा था कि आएनगी क्यूंकि बहुत पास था ज्यान सरूर रहे थे यह तो हम लोग का पूरा एक होता है ना द्रड निश्चा है बाबा ने कहा है हमिशा कि आप रहते हो आज कि उसमें भी यही था कि अगर आपका वो करेक्ट है कि आपको कर नहीं है तो आप कर सकते हो तो हम सब लोग क्रू के साथ उपर चड़ गए और मैं ने देखा कि सुबाज वाई भी पीछे आ गए मैंने देखा आप आ गए ना यहां पर हां और चाय लेकर आयो उन्होंने बोला यह देखा कितना अच्छा है फिर मैंने पूरा सेटिंग यूस किया सबको बिठा दिया था योग के लिए बाबा बैठे है बाबा भी आप देखो के जीनों ने जो प क्यारे इंसाने जिन्होंने बाबा का रूल निभाया है आप देखोगे तो आपको आक्सु आ जाएगे आपको लगेगा कि आप बाबा को मिल ली है इतना अच्छा आपको ऐसा सुलो तो बाबा बैठे थे और उसके पीछे सारे लोग बैठे थे और मैंने सुभश भाई को आगे बिठा दिया बाबा बैठे है उनकी लेफ्ट एंड साइड पे और एक दादी है और उसके बाद मैंने उनको बिठा दिया तो उनको इतना अच्छा लगा और शॉट क्या होता है कभी-कभी रीटेक होता है कट होता है दो बार होता है तीन बार होता है ऐसे चार-पां बैठना जैसे टक्टार बैठना और आप अच्छे से योग करना तो इतने अच्छा उनको लगा फिर आये और उन्होंने मेरा हाथ ऐसे पकड़ लिया सुभज भाई क्या हो रहा है आपको कुछ नहीं थोड़े चक्कर से आगये तो मैंने बहुत पहले वही चाहिए पहले जो आप मेरे ले ले आए आप पीजिए और आप बिस्कुट खाए तो हम दोनों ने बैठ कर बिस्कुट खाए फिर नॉर्मल हो गए वहां डॉक्टर भी उनको लगा कि मैं बाबा के साथ ही बैठा हूं उनका ऐसा अनुप हो था मैंने बला यह तो बहुत अच्छी बात हो गई तो बुला कि देखो पहले मैंने आपको पांडो गहन में दर्शन कर रहा है थे आज आज आपने मुझे करा दिये ऐसा सुबाश भाई ने मुझे का फिर मैंने का कि यह तो बहुत अच्छी बात हो गई फिर कहा कि यहां तो हमारे दोनों की फोटो बनती है तो वो फोटो जो थी वो हम दोनों की किसी ने निकाली और हम को शैर हमारे साथ शैर की यह हमारी आखरी तस्वीर थी कि जो हम ने स रात में ली और उसके बाद हम नीचे उतरना शुरू कि एकदम ही नौर्मल के कुछ नहीं था और वो इनफेक्ट जुनको पता होता है वो रूड कैसा होता है वो फटा फट उतर जाते तो हम से पहले उतर की वो तो बैड़ गए थे तो मैं नीचे भी आ गया उनके पीछे पी और वो अईसा होता कि गाड़ी आपको बाहर पारक करनी होती है अपको पहले कुछ चलना होता है ज्या गाड़ी पारक होती है तो नौर्मली ऐसे हम हाथ पकड़ते हैं आप आख का चलो और हम औलमुस्ट पांसो मिटर तक चल कर ऐसी हाथ में हाठ डाल के चलते रहे मेरी वाइफ भी थी साथ में दोनों गाड़ी में बैठे और मैं उटacz इंति इस तो इसमेरी वाइफ ने ने wuchs लगा कि आपको यह गीयर वाली चलेगी औरुन को मेरईativa हा कि रास्ते पता नहीं है यह चोटे चोटे रास्ते होते हैं हम बड़े रूड के लिए आदी होते हैं तो आप चला लो कि ऐसे ही डौट किया ताकि मेरी वाइफ को लगा कि फिर सुभाष भाई खूद ही बोलेंगे नहीं नहीं चला लेता हूँ कि ऐसे होता है ना पत्नी अलग तरह से बुलती है कि उनको भी बुरा न लगे ऐसा हो तो यहां पर सुभाश भाई ने बुला कि नहीं उमेश भाई चला लेंगे गाड़ी आज कि तो सार्थी मुझे बनाया है कि अब निकले वहां से बिच में पांडव वहन आता है वहां से आप जाते हो बाबा पहाड़ी से और मेरी वाइफ को वार्श्रूम जाना तो मेरी वाइफ के लिए वापस पांडव भावन ही रूखे जहां हमारी अच्छी मुलाकात हुई थी वहीं पे हम मिले बापस उन्होंने मेरा गाड़ी में भी हात पकड़ा एक बाद और वह एकदमी स्वस्थ थे बिल्कुल किसी को अंदाजा ही नहीं हो सकता है कि वह बीमार है खाली एक सेकंड के लिए उनको ऐसे चक्कर आये थे वह भी उन्होंने ऐसा बता है कि मैं मेडिटेशन में इतना यह हो गया था कि मुझे अच्छी अनुभूती हुई यह अनुभूती है और कुछ नहीं है पिर फिर मुझे जहां में रहता था जहां पर आखरी शौट मेरा बाकी था वहां पर हम लोग मिले और मुझे बहुत अच्छे से गले बहुत अच्छे से गले मिले आखरी टोडी उनके आससे मातयवी मनें खाई और मकंदें हुए मैं जल ज़न दो अलग हुए ऐवान का चलग और मेरी जल्दी फ्लाइट है चलग और अ क्वे जब भी यह तो मेरा बहुत वापस आना जाना हो गा क्योंकि अभी फाईनल स्टेज submitted वहां हर चीज की चेकिंग होगी मेरी light की sound की वह रचीज की ऑप तो इतना आना जाना हो गा कि हम रोज चार बजे वहां जाएंगे और मैं फ्लाइट से land किया जैसे ही flight land हुई और phone वहां airport पे वह प्लेन में रहते हैं, और आपको बोल्ते हैं, अपतना फोन यूजड्य कर सकते ह। और मैंने फोन जो है, वह चालू किया, शीवी का बहन का एक दो तीर ऐसे मिस्स कॉल थे शीवी का बेन वहां जो वहां की इंचार्ज है हमारी फिर मैंने मैंने बोला कि एक बार लगेज ले लेता हूं फिर बात करता हूं क्यों कि वह लगेज लिया हम लोग गाड़ी में बैठे वापस शीवी का बेन का फोन है कि मैं कबसे मैं कुश कर रहा हूं और आपका लग नहीं रहा है क्या हुआ शूटिंग तो सब बराबर हुआ रहा हां वह हुआ पर सबसे पहले आपको यह बता रहा है कि शुबाश जी अब नहीं रहे लब इतना हमारा अच्छा एक अनुभवता पर बाबा कहता है न कि यह व्यवस्तित नाटक ह एक यूर policeman चाया है रशी कि वरना हम दोनों ऐसे मिला क्या कोई वह कोई चांस ही नहीं कोई चांसी नहीं था अगर मैं यह शूटिंग पहले यहीं शुटिंगा मबहर में करने वाले तैंटोंभॉन वहां create करने वाले थे पहले वहहीं पर झैरे कके दिक यह वाहीं करने वाले ती पहलु कि यहाँ सो वह आप गये हो ना पंड़व तो वहां वहां पर ऐसे बनने वाले थे जो लकडी का होता है है वैसा हम बननेims थे और मैंने बोला कि वो फील यहां नहीं आएगी जो पांडव गौन में आएगी तो मेरे टेक्निकल यूनिट बोलने लगी पर उस वक्त का जो था और इस वक्त में काफी चीज़े पाफ पीछे बोला जब अगर भावना सही होगा फरक नहीं पड़ेगा लोगों की भावना उस वक्त उसी चीज़ में रहेगी तो वह मेरा मेरा मैंने यह शीवी का बेहन को कहा कि थोड़ा खर्चा थोड़ा ज्यादा हो जाएगा पर उसकी भी चिंता आप मत करना हमारा कुरू जो हो ऐसे ज्यान में चल रहा है और दूसरे भी जो है वो चीज़ को देखें कि तो और अच्छे से देखें उसके लिए हम वही पर शूटिंग किये और वही चीज़ सी वही वजह से हम सुभाश भाई को मिल पाए और दो दिन ऐसे साथ में रहे दो भाई की तरह तैंक यू वेरी मच ओम शंति और पालना मिली और बाबा हमेशा कहता है पालना याद रह जाती है ग्यान कभी कभी भोल जाता है पालना याद रहती है जैसे भाई भी सुना रहे थे वो चाई वो बिसकेट वो जो केर होती है वो हमेशा याद रहती है और हम लोग भी बेने जब जाते थे तो कहते थे इतना लोगों का खाना और इतना स्वाधिश्ट और सबके लिए सेम भोजार और कैसे आप बना पाते हो तो हमेशा वो मुझे लेके जाते थे अंदर दिखाते थे कि कैसे वेजीटेबल का कटिंग होता है कैसे रोटिया बनती है कल जब मेरे इतने कुरू आये थे तो वो लोग भी ताज्यूब थे कि कभी-कभी तो ये दोजार की लोगों की बात नहीं है पाचेजार पचीसजार लोग नीचे आते हैं कभी-कभी जब फैस्टियोल होता है हर पंद्रा दिन में बीस-पचीसजार लोग वहां आते तो सबका खाना ऐसे कैसे बनता है तो कैसे सोलार सिस्टम और कल पेरे यूनिट को सबको उन्होंने दिखा है वहां वो जर्मन भाई भी थे जिनोंने गोलो भाई थे जिनोंने वो सोलार सिस्टम नगए वो भी थे तो उनके साथ भी वो तो आये ही थे कि देखो कैसे यह बनाया तो इतने उनको सेवा का भाव बहुत था उनका जरूरी हम ऐसी आत्मा से प्रेड़ना भी लें और जरूर ड्रामा में उनका आगे वंडर्फुल पाथ है बहुत बड़ा पाथ है बाबे को ऐसी विशेश योगी आत्मा चाहिए जिनसे बाबा अपना आगे का विशेश बड़ा कारे करवा सके यही कहेंगे कि एक न्यू बिग्निंग है एक चोला छोड दूसरा लिया है और एक बहुत सुंदर नई शुरुवात है और हम सबने उनसे बहुत सीखा है बहुत पालना ली है और जो सीखा और पालना ली है वो हमें सब को दे लिए तब ही हम सब मिल करके दो मिनिट साथ मा को शांती का दान योग का तान देंगे ऑप्शन थे उमेश भाई का बहुत बहुत थैंक्स आप कर रात ही पहुंचे मैंने सबसे पहले समचार उमेश भाई से प्राप्त किया हमारी बिल्डिंग बाजू-बाजू में है मैं नीचे खड़ी थी और उनकी कार आई और उनने का मैं आबू से ही वापस आया हूं और फिर जब वो बता रहे थे तो मुझे समझ में नहीं आ रहा था वो कहते है बेंट ड्रामा ऐक्यूरेट है ऐसा हुआ पर मुझे समझ नहीं आया वो किस चीज की बात कर रहे है फिर मैंने उनको पूछा सुबाज भाई कि उनको पता ही होगा क्योंकि वो एक द अ बेडिया हुआ शांती सागर की लहरे जब जब पास में आए ओ शांती ओ शांती शांती सागर की लहरे जब जब पास में आए मन हो शांत तन हो शीतल पावन सुख वरसाए शांती सागर की लहरे चलता चलता उस सागर में जब कोई हो जाए चलता चलता उस सागर में जब कोई हो जाए हीरे वोती शिव सागर से वो अनोखे पाए शांती से भर भर नैना शांती सब को लुटाए शांती सब को लुटाए शांती सागर की लहरे की बुटाए की बुटाए शांती सब के लुटाए की बुटाए शांती से अनोखे की यह उड़ में